आज मैं आपको जानकरी दूँगा अभी अभी थोड़ी देर पहले बुद्ध ने रासी परवर्तन कर लिया है और बुद्ध और सुक्र दो मित्रों का मिलन तहल का मचाएगा दौनों एक दूसरे के मित्र है और दौनों मध्यम बली है मध्यम बली का मतलब है कि दौनों ही बलवान है बुद्ध बलवान है और बुद्ध से ब्रस्पती बलवान है और ब्रस्पती सुक्र बलवान है और ये दौनों बल्वान होकर के चार रासियों के लिए तो बहुत जबरदस्त है और चार रासियों के लिए थोड़े मध्यम है यनि इन चार रासियों पर धन की बौचार करने वाले हैं क्योंकि राजयोग बनेगा मालब नाम का राजयोग बनेगा केंदर तुरकोंड राजयोग भी बनेगा अभी अभी ये परवर्तन हुआ है अब वो कौन-कौन सी चार रासिया है जिन पैदन की बौचार होगी वो कौन सी चार रासिया है जिन का भाग गुदा होगा और वो कौन सी चार रासिया है उनके तीसरे छटे आठ में और बारम भाव में भी कोई ने कोई योग अवश्च बढ़ेगा अब यह में सुरुवात करते हैं सबसे पहले मेस रासी से सुरुवात करेगी मेस रासी वालो आपकी जो रासी का स्वामी है वो है मंगल वो छटे बाप के अंदर बैटा हुआ है और आपके आईू का स्वामी भी छके बाब में बैटा हुए इसका मुतलब यह है का आपके स्वास्त के उपर इसका tactics रहेगा लेकिन बाप धनकी करते हैं तो यहां धनका स्वामी और सब्तम बाप का स्वामी सुक्र है और सुक्र अपने मित्र बुद्ध के साथ बैठ करके यहाँ पर मालब नाम का महापुरस राजोग बना रहा है थोड़ी सी भी मेहनत करेंगे तो आपके पास अपार पैसा आने का योग बनता और आप बहुत बाइक साली है आपको यहाँ पर एक तुरंत ओपन पहन लेना चाहिए इससे बड़ा जवर्दस लाम मिलेगा और दूसरा यहाँ पर एक और जो हमें महापुरस राजोग मिल रहा है वो है यहाँ पर ससनाम का महापुरस राजोग और तीसरा है देव गुरु ब्रस्पती का नीच बंग राजोग यहाँ आपके कैरियर के लिए भी बहुत अच्छा है आपके भागे के लिए भी बहुत अच्छा है आपके धन के लिए भी बहुत अच्छा है इस समय अगर आप साधी करनी की सूच रहे in तो आप पलानिंग कर सकते हैं अब हम बात करेंगे बिर्स रासी की तो बिर्स रासी के अंदर उतल-पुतल रहेगी के इंदर में कोई सुध्गरा नहीं है लेकिन रासी के सौमी से रासी के अंदर है और छटे बाम में रोग रिड कर्ज से मुक्पी आपको मिलेगी यनिया आपके पास धन के बोचार हो या नहो लेकिन आपके पास कर्जा हटने का योग तो बनता है इसका मतलब पैसा आएगा तो आपके पास से कर्ज में और बीमारियां उन सम्में आपके लिए पॉजिटिविटी आएगी अब हम बात करेंगे मित्वन रासी के शानदार योग मित्वन रासी वालों के लिए मित्वन रासी पर सनी की डहिया का प्रवाब जरूर है लेकिन आपकी रासी का स्वामी बुद्ध अभी अभी जिसने रासी परवर्तन किया है वो अपने मित्र सुक्र के साथ बैटा हुआ है सुक्र बुद्ध की युति यहां पर केंदर तर्कौन राजयोग बना करके बैटी हुई है यानि आपकी रासी का सौमी, आपके चौते बाब का, यानि सुकसादन का सौमी, आपके संतान बाब, यानि पढ़ाई लिखाई का सौमी, ये सब एकटे बैटे वे हुएं, इसका मलत दिमाग और बुद्दी से संबन्देत अगर आप कोई काम कर रहे हैं, तो उसमें बारी सबसे बाकिसाली रासी है, वह चौती, यानि चान नमबर की रासी, जो इसको हम दूसरे नमबर पर लेके चल दें, यानि पहली मेस रासी थी, और उसके बाद में मितुन रासी, उसके बाद करक रासी, यहां पर भी आपको तीन राजुग मिल रहे हैं, पहला मालब नाम का म आपरश राजược और तीस राजज देव गरू ब्रसपती का नीच बंगु राजओ इसके अंदर अगर आप सुकसादन को जाते हैं, गाड़ी लेने चाते हैं, मकान लेना चाते हैं या आप साधी रासी में उतल उतल रहेगा पास्विक दूस बना हुआ है आपकी रासी का सौमी सूर है मंगल के साथ बैटा है दनवाब पर लेकिन दन और लाग का सौमी विजिस इस्थान पर है अगर आप इंडिया से बार रहते हैं तो आपकी किस्मत चमकेगी कैरियर के लिए वपार के ल बहुत ही ज़्यादा बाग साली है वो है कन्यारासी कन्यारासी के अंदर भाग का सौमी आपके कैरियर का सौमी आपकी हेल्थ का सौमी और आपके लिक्ट कैस का सौमी धन का सौमी ये सब घटे बेटे हुए हैं धन बाप पर भारी धन आने का योग धन की बारिस होने का यो बच्छा रहे आने का योग, यह नि बहुत ही बारी सबलता रही है, यहां पर आपको एक पन्ना भी पहनना होगा, और साथ में आपको एक ओपल भी पहनना पड़ेगा, हीरा भी पहनना पड़ेगा, मंगली की योग का प्रभाद जरूर है, तो यहां पर थोड़ा सा बैवाइक जीमों को समाल कर रखने की आवश्यक्ता होगी अगली हमारे पास बागे साली रासी है तुला तुला रासी में सुहें मालब नम का मापरुस राज जो फुल डिग्री पर पावरफुल डिग्री पर बना हुआ है और साथ में बुद्ध भी वाँपर आ चुके हैं बागे के सौमी बागे का सौमी और आपकी रासी के सौमी दौनों एक साथ बैटे हैं बागे कोता होगा सेर बजार से लाब मिलेगा जुए सटे से भी लाब मिलेगा प्रोपर्टी में अगर आपको रियल स्टेट का का काम कर स्वाइब करतें हैं उसमें भी आपको बारी सबता मिलने के योग बनते हैं पैसा आए गापके पास में उसके अलाबाए एक और आपके पास में राजोग बन रहा है के इंद्र तुरॐ राजोग के साथ तुस नाम का मापुरुत्र ब्रस्पतिक नीच-भंग- नीचमंग राजयोग में अपार पैसा हमारे पास आता है प्रिश्चिक रासी मोतल पुतल रहेगी थोड़ी से उनको साब्दानी रहनी जरूत है लेकिन आपको होपलेस हैनों की जरूत नहीं है होपलेस मत होई है क्यों का आपकी रासी का जो सौमिय है विदेश स्थान पर ब लिए और जो गौर्मेंट जॉग के अंदर है उनके लिए अच्छा रहेगा दनुरासी उपर सनी की साड़े साती का पैरों पर चल रही है यानि अंतिम फेश चल रहा है अंतिम साइकल है वो तो यहाँ पर आपको निश्चित तोर पर लाम मिलेगा मकर रासी मकर रासी के अ साडे साती पीक आवर में है तो अपने स्वास्त का ध्यान रखना पड़ेगा के लिए हैं के लिए नंबर वन आपका चलेगा और भैग और करम के सौमी तो नहीं एक सात बेटे हुएं तो यह नहीं आपके के केरियर की उंचायां आपके विजनिस की उंचायां आपके भग आपका साथ देने वाला है इस समय तो आप भग से कोई भी काम करेंगे तो उसमें बारी सपलता मिलने का योग बनता है अगली कुमरासी की बात करते हैं कुमरासी का स्वामी स Leny बारेन बाब में हैं खर्च के घर में बैटा हुआ है वहाँ पर देव गुरु ब्रस्पती में बैटा हुआ है नीच मंग राजयोग बना हुआ है थोड़ी उतल पुतल आ रही है क्योंकि मंगल अस्टम बाब में बैटा हुआ है तो यहाँ पर मैरिज लाइप पर थोड़ा सा डिस्टरबेंस है लेकिन भाग बड़ा साथ दे रह रहें विदेर से लाव लेने की सोच रहें तो आपके लिए पुजिटिब रहा करें लेकिन स्वास्त के मामले में आपको काफी यहंप लाम मिलेगा अबर आप बीमार हैं आपको को और ही लेपर तनाव रहता है, कोई डिप्रेसन रहता है, तो उससे आपको निश्चित तोर पर मुक्ती मिलेगी, बैभायक जी उनमें आपके तनाव कहीं नहीं रहने वाला है, क्योंकि मंगल का प्रवाव यहां पर लगातार बना हुआ है, वो आपको कहीं न कहीं थोड़ी सी दिक्तते प आपको मिलेगी, यह बारे की बारे रासियों का मैंने आपको फल दिया, लेकिन में इसमें चार रासियां नमबर वन, चार रासियां नमबर तू, और चार रासियां नमबर तीन पर रही हैं, यहनि धन के मामले में जवर्दस्यों बनता है.